दोस्तों आज के वीडियो की सुरुवात हम पर्सिवरेंस मार्स रोवर के अमेजिंग फर्स्ट ड्राइविंग साउंड से कर रहे हैं So let's have a look दोस्तों पर्सिवरेंस रोवर ने अपने काम को बखुबी निभाते वे मार्स की सर्फिस पर एक बार फिर से लाइफ की पोसिबिलिटीज को दर्साने वाला एक वंडरिन एक्टिविटीज को कैप्चर करने में सफल रहा है और अपने वेरियस कैमरा सिस्टम की मदद से लाल गराप पर हवाओं के चलने और धूल मिटी के उड़ने की बहतरीन इमेजेस कैप्चर करने में सफल रहा है और दोस्तों अभी यहाँ पर्चिविरेंस रोवर द्वारा स्पोटेड उसी विंड डश्ट डेविल की रियल फूटेजेस देख पा रहे हो जो नासा के जेट प्रोपल्सन लिबरेटरी द्वारा हाल ही में जारी किया गया है दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूँ तो इससे पहले क्रियो सिटी रोवर ने भी मार्स के हिल्स एरिया में ऐसे ही एक डश्ट डेविल हवा के छोटे तुफ़ान के चलने की ब्लेक औड वाइट फूटेजेस पहले भी कैप्चर कर चुका है और दोस्तों नासा के पर्सिवरेंस रोवर ने अपना कोई भी बोडी पार्ट्स यानि बेली पैन को मार्स के सर्फिस पर नहीं गिराया था बलकि इस बेली पैन को पहले से ही नासा द्वारा इजक्टिबल प्रोसेस के लिए डिजाइन किया गया था जिसे सेटर्डे को जानबूज कर पर्सिवरेंस रोवर के में बोडी से इजक्ट यानि अलग किया गया साथ ही दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ नासा द्वारा रिलीज जेजेरो क्रेटर की लेटेस्ट टोप 13 इमेजिस को भी सेयर कर रहा हूँ जिसमें आप मंगलकर पर मौजूद रोक्स और सेंडी सर्फेस की अमेजिंग व्यूज को देख सकते हैं और अगर आपको वीडियो इन्फोरिमेटिव लगे तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले तो मैं हूँ टवी और आप देख रहते हैं अपना साइन्स चैनल टवी टेकनिकल स्पेस आपका धन्यवाद जय भारत